आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel पर स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपके लिए LLB 2nd Semester 2023 के Question paper लेकर आए हैं कि 2023 में किस तरह के क्वेश्चन Constitutional Law सेकंड में पूछे गए थे, यानी कि भारतीय संविधान अधिनियम सेकंड। आपका जो संविधान है वह दो पार्टों में डिवाइड है। पहले सेमेस्टर में आर्टिकल 1 से लेकर बावन ए तक आता है, फिर उसके बाद सेकंड सेमेस्टर में आता है। यह सेकंड सेमेस्टर का पेपर है संविधान का। अगर आपको किसी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए तो आप हमारे WhatsApp number पर मैसेज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम आपको अपना नंबर दे देंगे। एग्जाम में जो पेपर पूछा जाता है वह 60 नंबर का पूछा जाता है और 10 प्रश्न दिए जाते हैं, जिसमें से 5 प्रश्न करने पड़ते हैं। प्रत्येक प्रश्न 12 नंबर का होता है। एक बात ध्यान रखिए, पेपर किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, जो प्रश्न महत्वपूर्ण होते हैं एग्जामिनर उन्हीं प्रश्नों को ही रिपीट करता है। अगर आपको पेपर की pdf चाहिए या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए तो आपको मिल जाएंगे। आप हमारे WhatsApp number पर मैसेज कर दीजिएगा। एग्जाम में पहला प्रश्न पूछा गया था, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए योग्यताएं क्या है? राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया क्या है? राष्ट्रपति के पद ग्रहण के नियमों और सेवा शर्तों का वर्णन कीजिए। इसके बाद दूसरा प्रश्न पूछा गया था, जांच करें कि क्या भारत जैसे संवैधानिक लोकतंत्र में संसदीय विशेषाधिकार कानून के समक्ष समानता के विपरीत है। इसके बाद तीसरा, संघ और राज्य के बीच विधायी शक्तियों के वितरण की योजना का समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। चौथा प्रश्न पूछा गया था, भारत के संविधान में संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। क्या संसद संविधान के मूल ढांचे को बदल सकती है? चर्चा कीजिए। इसमें आपको भारतीय संविधान का आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के बारे में लिखना था, जो संविधान संशोधन प्रक्रिया के बारे में बात करता है। आपने अगर इन दस प्रश्नों को तैयार कर लिए तो कम से कम पाँच या छह प्रश्न इन्हीं पेपर से ही पूछे जाएंगे और आपको हमारे वीडियो की प्लेलिस्ट पर चले जाना है, वहाँ पर आपको तीन चार साल पुराने पेपर मिल जाएंगे। इसके बाद पांचवा प्रश्न पूछा गया, अनुच्छेद तीन सौ बावन और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत आपातकाल की उद्घोषणाओं में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसके बाद छठवां प्रश्न पूछा गया, प्रसाद का सिद्धांत क्या है? भारत में लोक सेवकों को प्राप्त संवैधानिक संरक्षणों की विवेचना कीजिए। इसके बाद सातवां, न्यायिक सक्रियता क्या है? लोकहितवाद द्वारा न्यायिक सक्रियता की विवेचना कीजिए। इसके बाद आठवां प्रश्न पूछा गया, उच्चतम न्यायालय के विभिन्न क्षेत्राधिकारों का वर्णन कीजिए। नौवां, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति, निष्कासन, स्थानांतरण और सेवा की शर्तों से संबंधित नियमों का उल्लेख कीजिए। इसके बाद दसवां प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से किन्हीं भी दो पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखिए। पहला, विधायी प्रक्रिया। दूसरा, उच्च न्यायालय का रिट क्षेत्राधिकार। तीसरा, राज्य के राज्यपाल की राज्य में भूमिका। यही दस प्रश्न LLB 2nd Semester भारतीय संविधान सेकंड से पूछे गए थे। अगर आपने इन प्रश्नों को तैयार कर लिया तो कम से कम इन प्रश्नों से पाँच या छह प्रश्न तो आपके एग्जाम में पूछे ही जाएंगे।
अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट का नोट्स चाहिए तो आप हमारे WhatsApp number पर मैसेज कर सकते हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।